दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद है Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। haryana में चुनाव है, विधानसभा का चुनाव, और विधानसभा चुनाव के लिए 5 अक्टूबर को जो मतदान होना है उसके लिए अब नामांकन का कार्य करने के लिए यानी कि नामांकन पत्र भरने के लिए सिर्फ एक दिन का बाकी बचा हुआ है, यानी कि कल 12 तारीख को नामांकन का अंतिम दिन है। कितने प्रत्याशी सामने आएंगे कल 4-5 बजे के बाद सब कुछ क्लियर हो जाएगा कि haryana की 90 विधानसभाओं के अंदर कौन-कौन से प्रमुख प्रत्याशी रहेंगे। चुनाव हो या फिर शादी के गीत, ये दोनों कुछ एक जैसे होते हैं। पहले कहा जाता था कि शादी के अंदर घर में मांगलिक कार्यक्रम में रूठों को मनाया जाता है और अब चुनाव के अंदर भी वही सब होता है। और ये रूठन मनावन के दौर आजकल haryana की राजनीति में जारी हैं और खासकर जारी हैं ये चौधरी देवीलाल ओम प्रकाश चौटाला के परिवार में। इंडियन नेशनल लोकदल और जननायक जनता पार्टी जो चौधरी ओम प्रकाश चौटाला के परिवार की, राजनीतिक परिवार की मैं कह देता हूं, दो अलग अलग ब्रांच हैं, एक इंडियन नेशनल लोकदल है और एक जेजेपी है। सत्ता के अंदर आने के लिए या सत्ता की धुरी बनने के लिए या सत्ता के नजदीक आने के लिए या किंग मेकर बनने के लिए दोनों पार्टियों ने गठबंधन किए हैं। इंडियन नेशनल लोकदल ने अभय सिंह चौटाला ने गठबंधन किया है बहन मायावती की पार्टी बहुजन समाज पार्टी से, और जेजेपी ने गठबंधन किया है आजाद समाज पार्टी चंद्रशेखर आजाद की पार्टी से। दोनों पार्टियों को लेकर के कह सकते हैं कि जाट समाज और दलित समाज का एक मिलन हुआ है, अनूठा मिलन। और दोनों ही पार्टियां खासकर जेजेपी और इंडियन नेशनल लोकदल अपने वर्चस्व की लड़ाई में है। एक तरफ जहां अभय सिंह चौटाला कहते हैं कि जेजेपी का वजूद खत्म होने को है, तो दूसरी तरफ dushyant chautala खम ठोकते हैं कि अब की बार भी सत्ता की चाबी उनके पास रहेगी। क्या होगा ये समय बताएगा, लेकिन मैं आपसे जो चर्चा कर रहा था रूठने मनाने की और गिले शिकवे दूर करने की, चौधरी ओम प्रकाश चौटाला और चौधरी देवीलाल परिवार के लोगों के बीच में इस समय गिले शिकवे कम करने का या गिले शिकवे दूर करने का या मिलन के कार्यक्रम भी चल रहे हैं। उसे आप कुछ यूं समझें कि डबवाली विधानसभा सीट से चुनाव लड़ाने की प्लानिंग थी अभय सिंह चौटाला की धर्मपत्नी या फिर सुनैना चौटाला, ये कोई नाम चलते थे। अमित सिहाग वहां से कांग्रेस के कैंडिडेट पिछली बार थे, विधायक बन गए थे, वो भी चौधरी देवीलाल के भाई के पोते हैं अमित सिहाग भी। पिछली बार वो विधायक बन गए थे, अब की बार भी वो कांग्रेस के कैंडिडेट हैं। लेकिन मैं बात कर रहा हूं चौधरी देवीलाल के बेटों और चौधरी ओम प्रकाश चौटाला, चौटाला साहब के भाई और उनके परिवार की।
आदित्य देवीलाल का नाम है बड़ा नाम। आदित्य देवीलाल का बड़ा नाम तब हुआ जब उन्होंने अभय सिंह चौटाला की धर्मपत्नी कांता चौटाला को, यानी कि अपनी रिश्ते की भाभी हुई उनकी, अपनी भाभी को जिला परिषद के चुनाव में हरा दिया। वो चुनाव हराने के बाद में आदित्य देवीलाल भारतीय जनता पार्टी की आंखों के तारे बन गए। 2019 के चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी ने आदित्य देवीलाल को चौधरी जगदीश चौटाला के बेटे हैं, चौधरी देवीलाल के चार बेटे चौधरी ओम प्रकाश चौटाला, प्रताप सिंह चौटाला, जगदीश चौटाला, रंजीत चौटाला। तो सबसे छोटे बेटे जगदीश चौटाला थे, जगदीश के बेटे आदित्य चौटाला हैं। आदित्य देवीलाल अपने साथ नाम लिखते हैं। आदित्य देवीलाल मैंने बता दिया चर्चाओं में कब आए थे। 2019 का विधानसभा चुनाव लड़ा आदित्य ने भारतीय जनता पार्टी से। बीजेपी ने उनको बनाया haryana स्तर का दो बोर्डों का अलग अलग चेयरमैन। अभी जो चुनाव 2024 का होना है, डबवाली से उनकी तैयारी थी। रंजीत सिंह चौटाला भारतीय जनता पार्टी से टिकट चाह रहे थे रानिया का। रंजीत सिंह चौटाला ने एक बम फोड़ दिया, कहा कि टिकट मुझे भारतीय जनता पार्टी डबवाली से देना चाह रही थी। आदित्य देवीलाल नाराज हो गए, भारतीय जनता पार्टी की पहले चेयरमैनशिप छोड़ी, उसके बाद में चौधरी ओम प्रकाश चौटाला से मिले। चौधरी ओम प्रकाश चौटाला से मिलने के बाद में भारतीय जनता पार्टी छोड़ी, गिले शिकवे दूर हो गए, गिले शिकवे खत्म हो गए और वहां पहुंच गए वो चौधरी ओम प्रकाश चौटाला के पास। चौधरी ओम प्रकाश चौटाला ने और अभय सिंह चौटाला ने इंडियन नेशनल लोकदल में शामिल कर आदित्य देवीलाल को कैंडिडेट घोषित कर दिया इनेलो बसपा गठबंधन का डबवाली से। और कल आदित्य देवीलाल ने चौधरी ओम प्रकाश चौटाला की मौजूदगी में अपना नामांकन भी कर दिया। अब डबवाली विधानसभा सीट पर जो मुकाबला है वो कांग्रेस और भाजपा का तो होगा, कांग्रेस और भाजपा का तो होगा, इंडियन नेशनल लोकदल भी उसके अंदर सशक्त कैंडिडेट हैं क्योंकि वो भी होगा। और अगर मैं आपको बता दूं कि यहां मुख्य मुकाबला जो होगा वो चौधरी देवीलाल के राजनीतिक वारिसों में ही होगा। चौधरी देवीलाल के राजनीतिक वारिस एक तरफ आदित्य देवीलाल और दूसरी तरफ दिग्विजय चौटाला। परिवार इनेलो वाला एक हुआ। जगदीश चौटाला जी के बेटे आदित्य देवीलाल चौधरी ओम प्रकाश चौटाला के साथ मिले, लेकिन जो उनके भतीजे कह सकते हैं रिश्ते के, डॉक्टर अजय सिंह चौटाला के बेटे दिग्विजय चौटाला ने ताल ठोक रही है रखी है वहां पर जननायक जनता पार्टी के कैंडिडेट के तौर पर। तो चौधरी ओम प्रकाश चौटाला का परिवार यहां पर एक जगह एक हो गया। चौधरी देवीलाल के वारिस एक जगह तो एक हुए, लेकिन दूसरी जगह पे लड़ाई भी आमने सामने खुद की होगी। चाचा भतीजा आमने सामने होंगे, चाचा आदित्य होंगे और भतीजे दिग्विजय। इनके बीच में कैसी भिड़ंत होगी और क्या आदित्य देवीलाल का मुकाबला कांग्रेस के कैंडिडेट के साथ में होगा और या फिर दिग्विजय चौटाला भी उसके बीच में कुछ करेंगे।
दूसरी बात आ जाती है आपसे, दूसरा विधानसभा सीट है रानिया। रानिया में चुनाव लड़ने पहुंचे हुए हैं रंजीत सिंह चौटाला। नामांकन तो किया नहीं, शायद नामांकन कल करेंगे। रानिया विधानसभा सीट पर जननायक जनता पार्टी ने समझौता कर लिया है चौधरी रंजीत चौटाला से। समझौता यह हुआ है कि आप हमारी करो, हम आपकी करेंगे। रंजीत सिंह चौटाला रानिया से विधानसभा चुनाव लड़ेंगे तो जननायक जनता पार्टी ने रानिया से अपना कोई कैंडिडेट नहीं उतारा, लेकिन मुकाबला यहां भी चौधरी देवीलाल के राजनीतिक वारिसों में ही होगा। रंजीत सिंह चौटाला के मुकाबले रानिया में चौधरी ओम प्रकाश चौटाला के पोते अभय सिंह चौटाला के बेटे अर्जुन चौटाला मैदान में हैं। अर्जुन चौटाला यहां चुनाव मैदान में उनको चुनौती देते हुए नजर आएंगे इंडियन नेशनल लोकदल और बसपा कैंडिडेट के तौर पर। आप ये मान करके चलें कि एक तरफ चाचा भतीजा और दूसरी तरफ दादा पोता, यानी कि परिवार के अंदर अगर धड़े छह थे तो छह धड़ों से चार तो हुए, लेकिन आमने सामने अब भी रहेंगे, आमना सामना अब भी परिवार का होगा। आप सिरसा जिले को यह मान लें कि यहां पर चौधरी ओम प्रकाश चौटाला और चौधरी देवीलाल के फॉलोअर्स की बहुत बड़ी संख्या है। चौधरी देवीलाल के राजनीतिक उत्तराधिकारी चौधरी ओम प्रकाश चौटाला हैं और रंजीत सिंह चौटाला हों, चाहे वो ओम प्रकाश चौटाला के दूसरे बेटे अजय सिंह चौटाला, dushyant chautala, सब राजनीति चौधरी देवीलाल और चौधरी ओम प्रकाश चौटाला के नाम पर करते हैं। मैं देख रहा था दिग्विजय चौटाला की नामांकन सभा, जिसके अंदर चौधरी ओम प्रकाश चौटाला जिंदाबाद के नारे लग रहे थे। ये नारे कितने फलीभूत होंगे, किसके लिए फील गुड होगा और चौधरी देवीलाल परिवार के जो राजनीतिक वारिस आमने सामने होंगे, इस पर चौधरी देवीलाल की छत्र छाया जाएगी। आपको क्या लगता है कि क्या रानिया विधानसभा के अंदर दादा पोते की जंग में कौन भारी पड़ेगा, यानी कि रंजीत सिंह चौटाला और अर्जुन चौटाला की चुनावी जंग में कौन भारी पड़ सकता है? और जो दूसरी विधानसभा सीट है डबवाली, यहां पर चाचा भतीजे की जंग में यानी कि आदित्य देवीलाल और दिग्विजय चौटाला की जंग में कौन भारी रहेगा? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।